macbrite d3 capsules या फिर जिनको कि Cholecalciferol Soft Gelatin Capsules भी बोल सकते हैं, और इनके बीच में cholecalciferol 60,000 international units active ingredient के तौर पे प्रेजेंट होता है और जो कि विटामिन सप्लीमेंट्स है और जिनको कि जनरली यूज़ किया जाता है जो बॉडी की अलग अलग तरह की कंडीशंस होती हैं उनको ट्रीट करने के लिए। जैसे कि विटामिन डी की अगर किसी को कमी हो जाती है तो उस दौरान भी हम लोग जो है इसको यूज़ कर सकते हैं। तो विटामिन डी के जो है कमी किसी भी पर्सन को तब होती है जब उसकी बॉडी को जो है एनफ विटामिन डी जो है वो नहीं मिल पाता है खाना खाने से, या फिर वो धूप में कम जाता हो तो उससे भी जो है उसके बीच में विटामिन डी की डेफिशिएंसी देखी जा सकती है। और उस दौरान जो है उसकी जो हड्डियाँ जो हैं बहुत ज़्यादा पतली हो जाएंगी और बहुत ज़्यादा नाजुक बन जाएंगी। या फिर ऑस्टियोपोरोसिस के दौरान भी हम लोग जो है इन कैप्सूल्स का यूज़ कर सकते हैं, जो एक ऐसी बोन की डिजीज़ होती है जिसके बीच में हड्डियाँ जो हैं बहुत ज़्यादा वीक हो जाती हैं और नाजुक हो जाती हैं और जिससे कि जो हड्डियों की जो डेंसिटी जो है वो भी कम हो जाती है। या फिर हाइपोपैराथायरॉयडिज्म के दौरान भी हम लोग जो है इन कैप्सूल्स का यूज़ कर सकते हैं, जो एक ऐसी डिजीज़ होती है जिसके बीच में पैराथायरॉयड हार्मोन का लेवल जो है बॉडी के बीच में बहुत ज़्यादा कम बनता है और जिससे कि कैल्शियम का लेवल भी जो है कम हो जाता है और जिससे कि आप लोगों के मसल्स के बीच में क्रैम्प्स जो है वो देखे जा सकते हैं या फिर स्पैसम की कंडीशन देखी जा सकती है। लेटेंट टेटनी को भी ट्रीट करने के लिए हम लोग जो है इन कैप्सूल्स का यूज़ कर सकते हैं, जो एक ऐसी डिजीज़ कंडीशन होती है जो कि बॉडी के बीच में कैल्शियम के लेवल के कम होने की वजह से जो है होती है और जिस दौरान जो है आप लोगों की बॉडी के बीच में मसल्स के बीच में क्रैम्प्स जो है वो देखे जा सकते हैं और स्पैसम जो है वो देखे जा सकते हैं। और ये जो है मोस्टली आप लोगों के हैंड्स, फीट्स और लैरिनिक्स जो वॉइस बॉक्स होता है वहाँ पे देखा जाता है। रिकेट्स या फिर ऑस्टियोमलेशिया को भी ट्रीट करने के लिए हम लोग इन कैप्सूल्स का यूज़ कर सकते हैं, जो एक ऐसी डिजीज़ होती है जिसके बीच में जो हड्डियाँ जो हैं बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाती हैं, वीक हो जाती हैं और ये जो है चिल्ड्रंस के बीच में जो है देखी जाती है क्योंकि उनको जो है इनएडिक्वेट विटामिन डी जो है वो मिलता है, जिस वजह से उनको जो है ये कमी हो जाती है विटामिन डी की। Cholecalciferol या फिर जिसको कि विटामिन डी3 भी बोल सकते हैं और वो जो है फैट सॉल्युबल विटामिन है और जो कि आप लोगों की बॉडी को जो है हेल्प करता है कैल्शियम और फास्फोरस को जो है फूड से और सप्लीमेंट से एब्जॉर्ब करने के लिए। विटामिन डी3 जो कि इस macbrite d3 capsules के बीच में प्रेजेंट होता है वो बहुत ज़्यादा एक तरह से इंपॉर्टेंट रोल जो प्ले करता है कैल्शियम की एब्जॉर्प्शन के लिए आप लोगों की बॉडी के बीच में। macbrite d3 capsules जो हैं तो ये आप लोगों की हड्डियों को जो है बिल्टअप करने में मदद करते हैं और साथ में ही आप लोगों के जो दांत जो हैं तो उनको भी स्ट्रॉन्ग बनाए रखने में मदद करते हैं। और जो आप लोगों को बहुत ज़्यादा थकान होती है, जो स्ट्रेस होती है तो उसको भी जो कम करने में मदद करते हैं। आप लोगों के मसल्स के बीच में जो भी पेन वगैरह होती है तो उसको भी जो कम करने में मदद करते हैं। आप लोगों की इम्यूनिटी को बूस्ट करते हैं और साथ में ही जो आप लोगों की बॉडी की जो इन्फेक्शन के अगेंस्ट लड़ने की जो क्षमता जो होती है तो उसको भी बढ़ा देते हैं। तो ये जो है एक बेस्ट सप्लीमेंट्स का काम करते हैं उन पेशेंट्स के बीच में जिनको कि डायबिटिक कॉम्प्लिकेशन जो है देखी जाती हैं या फिर कोई कार्डियोवास्कुलर डिजीज़ है उस दौरान।
अगर कोई प्रेग्नेंट है, ब्रेस्ट फीडिंग वुमेन है, तो उनको जो है इन कैप्सूल्स को यूज़ करने से पहले जो है एक बार डॉक्टर को कंसल्ट कर लेना है, क्योंकि ये कैप्सूल जो है ये हायर डोसेज होती हैं इनके बीच में विटामिन डी की, और इनको जो है डेली जो है यूज़ नहीं किया जाता है। और पर्टिकुलरली प्रेग्नेंट वुमेंस को जो है इन कैप्सूल्स को यूज़ करने से पहले एक बार जो है डॉक्टर की एडवाइस ले लेनी है। macbrite d3 capsules जो हैं तो ये ब्रेस्ट मिल्क के बीच में भी पास हो जाते हैं, और अगर कोई ब्रेस्ट फीडिंग मदर है तो उनको जो है इन कैप्सूल्स को यूज़ करने से पहले जो है एक बार जो है डॉक्टर को कंसल्ट कर लेना है, क्योंकि उससे जो है उनके बेबी को जो है हार्म हो सकता है अगर वो जो है खुद से जो है इन कैप्सूल्स को यूज़ करती हैं। इन कैप्सूल्स के बीच में विटामिन डी की जो है हाई डोज होती है, तो इसलिए जो है इन कैप्सूल्स को आप लोगों को एक हफ्ते में सिर्फ एक ही बार यूज़ करना होता है। डेली आप लोगों को इन कैप्सूल्स को यूज़ नहीं करना होता है और इनको जो है आप लोगों को सिर्फ कुछ ही हफ्तों के लिए यूज़ करना होता है और इनको आप लोगों को जो है डॉक्टर की गाइडेंस से ही यूज़ करना है। विटामिन डी जो है हमारी बॉडी के बीच में नेचुरली भी बन जाता है अगर कोई पर्सन जो है डायरेक्ट सनलाइट के कांटेक्ट में आता है, क्योंकि जो सन रेजेस जो है जब हमारी स्किन के साथ जो है वो स्ट्राइक करती हैं तो उससे जो है विटामिन डी जो है हमारी स्किन के ऊपर जो है खुद ब खुद बन जाता है। अगर किसी भी पर्सन को जो है विटामिन डी की जो है कमी हो जाती है तो उससे जो है उसको बहुत ज़्यादा कमज़ोरी महसूस होगी, बहुत ज़्यादा थकान होगी और उसकी जो हड्डियाँ जो हैं बहुत ज़्यादा नाजुक हो जाएंगी। तो आप लोगों को जो है इन कैप्सूल्स को जो है खाना खाने के बाद जो है खाना है, क्योंकि उससे जो है ये कैप्सूल्स अच्छे से जो है अब्जॉर्ब हो जाते हैं। अगर हम लोग जो है डोज एंड ड्यूरेशन की बात करें तो डोज एंड ड्यूरेशन आप लोगों की एज, बॉडी वेट और डिजीज़ कंडीशन के ऊपर डिपेंड करेंगी। तो ये चीज़ जो है आप लोगों के डॉक्टर जो है आप लोगों को चेक करने के बाद ही बताएंगे कि आप लोगों को जो है इनको किस तरह की डोजेज़ में यूज़ करना है, कितने समय के लिए यूज़ करना है। विटामिन डी जो है ये फैट सॉल्युबल विटामिन है और जो कि बहुत ज़्यादा क्रूशियल रोल जो है प्ले करता है कैल्शियम और फास्फोरस को एब्जॉर्ब करने के लिए आप लोगों की बॉडी के बीच में। और ये जो है हड्डियों की ग्रोथ और रीजनरेशन में भी बहुत ज़्यादा क्रूशियल रोल, इंपॉर्टेंट रोल जो है प्ले करता है। अगर हम लोग जो है बेस्ट सोर्स की बात करें जो कि विटामिन डी का है वो है सनलाइट। तो आप लोग जो है एक हफ्ते में दो बार जो है धूप में जा सकते हैं और 10 से लेकर 3 बजे का समय जो है बेस्ट समय होता है एक तरह से। और उस दौरान जो है अगर आप लोग जो है 10 से लेकर 30 मिनट तक जो है एक हफ्ते में दो बार जो है धूप में जाते हैं और उससे जो है आप लोगों की जो भी विटामिन डी की डेफिशिएंसी जो है वो पूरी हो जाएगी। और अगर हम लोग जो है कुछ फूड प्रोडक्ट्स की बात करें जो कि गुड सोर्स होते हैं एक तरह से विटामिन डी के, तो जैसे कि फ़िश का यूज़ आप लोग जो है कर सकते हैं, या फिर चीज़ का यूज़ कर सकते हैं, एग का यूज़ कर सकते हैं। तो आज का जो लाइफस्टाइल जो है तो उस लाइफस्टाइल्स के बीच में मैक्सिमम पीपल्स जो हैं वो घर में ही रहते हैं और उनके जो ऑफिसेज जो होते हैं वो एयर कंडीशन ऑफिसेज होते हैं, घर में रहते हैं वो, और कार्स का यूज़ करते हैं, तो वो धूप के डायरेक्ट कांटेक्ट में बहुत ज़्यादा कम आते हैं, तो जिससे कि जो है उनके बीच में विटामिन डी की जो है एक तरह से कमी हो जाती है और ये हर एक तरह की एज ग्रुप के बीच में देखी जा सकती है। और इस दौरान जो है उनकी हड्डियों के बीच में जो है फ्रैक्चर्स आ जाते हैं या फिर मसल्स के बीच में फ्रैक्चर्स आ जाते हैं, वीकनेस जो उनको देखी जा सकती है।
तो आप लोगों को जो है कभी भी ज़्यादा डोसेस में जो है इस मैकब्राइट डी3 कैप्सूल्स का यूज़ नहीं करना है, क्योंकि वो जो है बहुत ज़्यादा हार्मफुल हो सकता है आप लोगों के लिए। क्योंकि इससे क्या होगा कि विटामिन डी जो है वो आप लोगों के लीवर सेल्स और फैट सेल्स के बीच में इकट्ठा हो जाएगा और जिससे कि आप लोगों के बॉडी के बीच में कैल्शियम का लेवल जो है वो भी बढ़ जाएगा, नौसिया, वोमिटिंग हो सकता है, किडनी स्टोन जो है आप लोगों के बॉडी के बीच में हो सकता है। अगर हम लोग जो है कुछ साइड इफेक्ट्स की बात करें तो इससे जो है नौसिया, वोमिटिंग, कॉन्स्टिपेशन, आप लोगों के ब्लड के बीच में कैल्शियम का लेवल जो है बढ़ जाना, यूरिन के बीच में कैल्शियम का लेवल जो है बढ़ जाना, ये कुछ साइड इफेक्ट्स हैं जो कि एक तरह से टेम्प्रेरी साइड इफेक्ट्स होते हैं। जैसे ही जो है मेडिसिन आप लोगों की बॉडी को एडजस्ट करेगी वैसे ही ये डिसअपियर्ड हो जाते हैं। अगर हम लोग जो है प्राइस की बात करें तो फोर टैबलेट्स जो है आप लोगों को एक स्ट्रिप के बीच में देखने को मिलेंगी, जो कि आप लोगों को फिफ्टी थ्री रुपी की जो है वो मिल जाएंगी। जब कभी भी आप लोग जो है इन कैप्सूल्स को कहीं से भी परचेज़ करें तो इनके एक्सपायरी डेट को देख लें और उसके बाद ही परचेज़ करें।